हलो फ्रेंट्स आपके अपने यूट्यूब चानल हल्टिप्स क्यानिन हिंदी में आपका स्वागत है फ्रेंट्स आज हम आपको बताएंगे आप कैसे जोडों के दर्थ से रहात पास सकते हैं क्योंकि जोडों का दर्थ एक ऐसी परिशानी है जो बहुत ज़ादा कश्टाय होती है इससे पहरे फ्रेंट्स मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चानल हल्टिप्स के आनिन हिंदी को सब्सक सच है कि हम जब 30 की उम्र में आने लगते हैं तो हमारी हड्यों से क्यलचम की मात्रा भी खटने लगती है तब जोडों के दर्थ होने लगते हैं और भुडापे में ये दर्थ ऐसा दर्थ बन जाता है जो कभी जाता ही नहीं इसके लावा जोडों का दर्थ कई बिमारियों की कारण से हो सकता है जैसे ओस्टियो अर्थ राइड्स, रूमेटोईट, गठिया-गठिया, बर्सोईटाइस, टेंडीनाइटस या तनाफ चोड जोडों के आसपास लिगामेंट को भी वावित करती है यह शरीड की किसी भी जोड़ वाले इससे में हो सकता है लेकिन विशेश रूप से गुटने, कंदे और कूलो को एफेक्ट करता है जोडों में दर्थ और सूजन आपको समाने से गंभीर दर्थ दर्थ देगी सकता है और आपके जोडों में सूजन और कठोर्था कारण बनता अक्सर कई डॉक्टर एंटी इंफिलमेटरी दवाओं और दर्थ नाशकों के साथ जोडों में दर्थ का इलाज करते हैं इसके लिए बहतर है कि आप जोडों के दर्थ की निवारन क्लेप प्राकर्ति को पाई ही अपनाएं जो पहले से चलते हैं और अधिक लोग प्रेय हैं चलिए बताते हैं आपको जोडों के दर्थ से निजात पाने का अचुक नुसका आपको जिन इंक्रिडेंट्स की जरुत होगी भी हैं लाल मिर्ष पाउडर नारिल तेल चलिए जाल ने दें से बनाने और लगाने का तरीका सबसे पहले आधा कप नारिल तेल को गर्म करें और इसमें दो चमश लाल मिर्ष का पाउडरों मिलाईए इस मिश्रन को दर्थ वरी जगा पर लगाईए इसे 20 मिनट तक लगे रहने देने के बाद इसे धोली जरे दर्थ से रात मिलने तक इसे दिन में 2-3 बार यूज़ करें आप डेली एफेक्टिड एरिया पर एक केपसिकम क्रीम कप योग भी कर सकते हैं असकारबिक एसेड फॉलिक एसाड इसट्पिड मेलिक एसेड मैलब्न इक होती है और ब्राकर्थिक आनलेजिश आग दर्थ से मुक के सात्त रामने इक योगिक होता है जो हमारी दर्थ को दूद कर हम में फिट रखता है अगर आपकी कोई कुवारी है डाउट है तो आप उमसे कमेंट के जरीए पूश सकते हूं में इसे आपको हमारी के वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज इसे लाइक शेयर करें जिससे हमें मोटिवेशन मलता रहें थैंक्स वर वाचिंग आर वीडियो टेक केर और बाबाई